कि आई गाइज कैसे हैं मिन करता हूं क्या बच्छी समय समसे पहले आपने स्वागत है मेरे यूटुब चैनल जिमी बढ़ाकर में अभी फिलाल में आया हूं देखें यह राम नगर वारा नसी का यह एरिया है आप देख सकते यह जो ब्रीज देख रहे है यह पाइपास ब्र ट मेरी प्रीज कहा जाता है यह जो हाइवे जो बिरिज देख रहे हैं यह कानपूर इलाबाद देहली यह पुरा जोडती है यह पूल जो है यह कलकता से हाइवे होते हूए गया होते हूए गाइस यह मिल जाती है आपको दे दिलिवे अभी फिलाल में तेक गंग्ड़ के क किनारे में हूँ ठीक यह पूल के पास में मौजुद हूँ आप देख सकते हैं यहां से आप वो जो ब्रीज एक्ट देख रहे हैं वो राम नगर ब्रीज यह सास्त्री पूल और आगे में जो है वो भी एचू लंगा को जोड़ती है यह ब्रीज वारनसी और यह राम नगर त तो इस जगह पर मैं पहली बार आया हूँ गाइस एक्ट्व में यह ब्रीज के नीचे का यह पोर्शन है और बहुत से लोग जो है इस जगह पर आके मचली मारते हैं तो उसी के सिलसिले में मैं थोड़ा से आया हूं देखने के लिए कि यह जो मचली मानने का जो इस नामी है पहले के लोग यहां आके मारते थे गाइस और यह देखने के लिए आया हूं कि यहां पर किस तरह का यह फिसिंग स्पोर्ट है तो आगे भी बहुत से घाटे है ऐसे तो वहां पर जो जो किला के पीछे का है वह सबसे बेस्ट है पी निनोटी घाट है और एक कुता के लिहास से फिसिंग के हिसाब से यह बेहतरिन जगह है और यह जो पूल जो देख रहे है गाइस यह पूल के साइट में देखिए एक बंदरगा बनी है गाइस जो बहुत से जो हल्दिया कलकता से इसी बोट के दुआरा बड़ी जो जहाज होती है पानी और जहाज वहां स सामने में टावर टाइप देख रहे हैं ब्रीज के नीचे में वह एक छोटी मोटी एक छोटी क्या मोटा मोटी यह बंदरगा है गाइस तो बहुत ही खुपसूरत यहां कुछ लोग जो है फिसिंग कर रहे हैं तो मैं आपको दिखाता हूँ तो गाइस देख सकते हैं यहां पर जो मचली के सिकारी है जो सिकार करने आते हैं सौकिन आदमी है पुरा जोगा करके यहां पर आते हैं और शिकार करते हैं यह फिसिंग के हिसास हिसाब से बहुत अच्छा यह खुपसूरत लोकेशन है गाइस यह ठीक है देखें यह बिश कि मचली नहीं लगी है और सीजन ये एक्षुल में होली के बाद मार्च मेना के बाद स्टार्ट हो जाती है तो गाइस देख सकते हैं यहां पर सिकार करते हुए अब बबलु भाई आए कैसे देखिए मैं आपका फैबरेट जो फिसिंग स्पोर्ट जो है देखिए यह ब्रीज देख रहे ना यह देखिए खुब्सूरत जो ब्रीज है राम नगर वारा नसी के यहां पर भी फिसिंग स्पोर्ट बहुत बहतरी है तो यहां पर आके माल लीजेगा थोड़ा से बैटने के बहुत अच्छा प्लेस है और मेरे जो बबलु भाय जो लखनों में रते हैं और उनके जो रिलेटिव है बनारस राम नगर गोला घाट में उनका रिलेटिव है वो आते है अक्सर गाइस तो अभी आये हुए थे तो एक गेम है गाइस तो उनको वो थोड़ा इस पर वो काम करते हैं और सर्टिफिकट बाढ़ते हैं तो वह बहुत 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 बह बैठन स्पोर्ट ढूंडा हूं ठीक भी सोसंद्री पूल के सामने में और इसी बगल से रास्ता है यह भी स्पोर्ट बहुत बहुत बैठने के भी यहां पर जगा है गाइस बबनु भाई ठीक है ठीक है तो गाइस देख सकते कितनी खुपसूरत वीव है गाइस यह राम नग साम को साम के वक्त है पांच बज़कर पचास मिनट उपर हो गई है मैं छे बज़ बजने में करीब कुछ मिनट बाकी है यह बिसु सुंद्री पूल और बस कुछ देर के बाद यह सूरज अस्त हो जाएगी और कुसप मारो एक्सराइज करो तो गाइस देखे यह बंदा जो दो, तीन, चार, पाँच, छे, शाब, आड, नो, दश, यारह, पारह, तेरह, जोदह, पंदरह, सुल्लह, सत्रह, भारह, उन्नेश, बीस, कैस, बाईस, एस, चोबिस, पच्च्च्च्च। च्च्च, 24, 27, 26, 29, 30, 30, बहुत अच्च्चा बहुत, 30 तक मारे वाँ, तो गाइस मैं जो एक्च्चौल में यह जो प्लेस है, गाइस मैं पहली बार इधर आया हूँ, और पहली बार मैं अपने मोबाल के कैमरा से कैमरा से कैट कर रहा हूं, देखिए सूरज एक ड़म हस्त होने जा रही है जो पेड़ से अब दिख नहीं रही है तो पुसब के अलावा और भी बहुत सा अच्छा पेड़ में जो चिलिंग टाइप को बोलते हैं लटक नहीं लटक नहीं चलो ठीक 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 है फिर मिलते हैं थोड़ा देर इंतिजार किजिए मैं देखता हूं कुछ और लोकेशन ढूंडता हूं उसके बाद आपको मिलता हूं गाईज तो गाईज मैं ठीक उपर मैं अभी आ चुका हूं और यह जो वीव मैं आपको दिखा रहा हूं ठीक गंगा किनारे के ठीक उपर का यह प्लेस है मैं उपर से आपको यह जो खुस्ष्षर से जो संसेट है वो देका रहा हूं गाईज उपर आपको फबदल आपको कर दो दो पुस्षर से गुपित आपको मैं बाद गला कर रहा हूं अज्सित अचल झाल झाल